नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel FM Gyan पे, जहां पर हम और आप financial and money related video पे बात करते हैं और कोशिश करते हैं अपनी हर नई वीडियो के साथ कुछ नई एजुकेशनल चीजें आपको सिखा सके। आज के फाइनेंशियल ज्ञान टॉपिक में हम यहां पर Yes Bank से रिलेटेड इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में जल्दी से कवर करने की कोशिश करेंगे। Yes Bank के क्वार्टर वन रिजल्ट आने वाले थे और उसके पहले कुछ आंकड़े निकल के आए हैं। Yes Bank ने अपने स्टॉक एक्सचेंज पे जो लिस्टिंग करी है, जो नोटिस सर्कुलेट किया है, उसके जो मेन पॉइंट्स है उनको यहाँ पर हम कवर करेंगे। उसके पहले मैं एक छोटी सी चीज़ बस बोलना चाहूँगा यहाँ पर, और क्यों मैं बोल रहा हूँ वो भी बताऊंगा। इस वीडियो में जितने भी पॉइंट हैं जो कि क्वार्टरली रिजल्ट को लेके हैं, उनको जब हम करेंगे तब आपको समझ में आ भी जाएगा। अगर हम बात करें रिजल्ट की तो उतना ख़राब नहीं आया जिस हिसाब से यहाँ पर लोगों को लग रहा था, जो एक्सपेक्टेड था, बट उतना अच्छा भी नहीं है यहाँ पर कि बहुत ज़्यादा इसमें अपर सर्किट या अपर ट्रेंड देखने को मिले, वो भी यहाँ पर अभी नहीं देखने को मिला है, जो कि मैं शुरू से कह रहा था। और आप लोग में से लोगों को लगता था कि मैं निगेटिव हूँ या Yes Bank के मैं खिलाफ हूँ, जबकि मैं यही कहता था कि मैं Yes Bank के खिलाफ नहीं हूँ। बट यहाँ पर चीज़ों को समझना होगा कि कोई भी एक दो रिकवरी की न्यूज़ आ जाए या कोई भी पॉजिटिव न्यूज़ आ जाए, उससे 100 या 300 या 400 का टारगेट नहीं पहुंचने वाला है। और इस रिजल्ट के बाद आपको मैं खुद भी बता सकता हूं कि आप देख लीजिएगा, बहुत ज़्यादा यहाँ पर अपर सर्किट नहीं देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं है मेरे बोल देने से कल ये 100 रुपये पहुंच जाएगा या मेरे ना बोलने से कल ये 1 रुपये गिर जाएगा। बट यहाँ पर आपको भी लॉजिकल बेस पे चलना होगा और समझना होगा चीज़ों को, तभी एक अच्छा खासा आप यहाँ पर टारगेट कमा सकते हैं या प्रॉफिट की बात करूँ शेयर मार्केट में आप कमा सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं पहले जल्दी से कवर कर लेता हूँ सारे मेन पॉइंट को। अगर हम बात करें यहाँ पर Yes Bank के जो रिजल्ट आया, पहले पॉइंट की अगर मैं बात करूँ लोन एंड एडवांसेस की, तो क्वार्टरली बेसिस पे यहाँ पर 1.8% की गिरावट देखने को मिली है। और अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस की बात करें, यानी कि लास्ट जून से कंपेयर करें, तो लगभग 0.4% की गिरावट देखने को मिली है। लास्ट ईयर अगर हम लोन एंड एडवांसेस की बात करें अगर फिगर में, तो यहाँ पर आप कह सकते हैं 1,64,510 करोड़ के करीब था, जो कि इस जून 30 में जो बताया जा रहा है वो है 1,63,914 करोड़। अब इसके अलावा अगर मैं बात करूं डिपॉजिट्स की, तो डिपॉजिट में यहाँ पर काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पर बढ़ते हुए देखने को मिला है Yes Bank में, जो कि आने वाले टाइम में बैंक को हेल्प करेगा अनदर लोन बांटने के लिए। अगर हम डिपॉजिट की बात करते हैं, इस साल जो अभी जून डाटा का है वो 1,63,295 करोड़ है, और अगर इसे हम लास्ट क्वार्टर से कंपेयर करते हैं तो 1,62,947 करोड़ था, यानी कि 0.2% की बढ़त देखने को मिली है। क्वार्टरली बहुत ज़्यादा नहीं इंप्रूव हुआ है, but year on year basis की बात करें तो लास्ट ईयर सेम टाइम में अगर जून टाइम फ्रेम की मैं बात करूं तो यहाँ पर ये 1,17,360 करोड़ के करीब था। तो यहाँ पर अगर आप ईयरली बेसिस पे कंपेयर करते हैं तो 39.1% की बढ़त देखने को मिली है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पर एक चीज़ बहुत अच्छी देखने को मिली।
प्लस अगर हम काशा की बात करते हैं जो कि करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट होता है, अगर मैं इसकी भी बात करता हूँ तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे 5.2 परसेंट का यहाँ पर इंक्रीमेंट देखने को मिला है। और अगर ईयरली बेसिस पे बात करें तो 47.7 परसेंट की बढ़ोतरी देखने को मिली है, जो कि यहाँ पर एक और अच्छी बात है। इसी के वजह से डिपॉजिट रेशियो भी बढ़ते हुए देखने को मिला है। इसके अलावा अगर हम तीसरे मेन पॉइंट की बात करते हैं तो वो है क्रेडिट टू डिपॉजिट रेशियो। अगर इसमें हम बात करें तो यहाँ पर थोड़ा सा डिक्लाइन होते हुए देखने को मिला है। अगर लास्ट ईयर की हम बात करें तो ये 140 परसेंट पे हुआ करता था और लास्ट क्वार्टर की बात करें जो मार्च में एंड हुआ है वो 102 परसेंट पे आ गया था और अभी की हम बात करें तो वो लगभग 100 परसेंट पे आ गया है, 100 परसेंट पे स्टूड कर रहा है। चौथा जो मेन पॉइंट निकल के आ रहा है यहाँ पर लिक्विडिटी कवरेज रेशियो, अगर इसकी भी मैं बात करूं तो यहाँ पर ये थोड़ा सा बढ़ते हुए देखने को मिला है। लास्ट ईयर अगर हम इसकी बात करते हैं तो ये 114 परसेंट पे था और लास्ट क्वार्टर की अगर मैं बात करूं तो ये 122 परसेंट पे था, जहां से फिर थोड़ा सा फॉल देखने को मिला और ये 118 परसेंट पे एंड हुआ है। तो ओवरऑल Yes Bank का जो रिजल्ट आया है वो पॉजिटिव आप कह सकते हैं। जितना खराब यहाँ पर अगर हम बात करें बड़े बड़े ब्रोकरेज फर्म ने बोला था या जिस हिसाब से बैंक में लग रहा था दिक्कत हो सकता है, उतना नहीं आया है। बट अगर हम बात करें रिकवरी के लिए तो ये रिजल्ट अभी भी मेरे हिसाब से सफिशिएंट नहीं होगा। अभी बैंक को काफ़ी टाइम लग सकता है रिकवर होने में। और जो चीज़ मैं लगातार बोल रहा था कि अगर आप यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो टाइम होराइजन आपका दो से तीन साल का पीरियड होना चाहिए और अगले दो क्वार्टर तो हमें खाली यही देखना होगा ये समझने के लिए कि Yes Bank किस तरह से इंप्रूवमेंट कर रहा है। और इस क्वार्टरली रिजल्ट में बहुत ज़्यादा अभी आपको इक्विटी प्राइस पे जो शेयर का चल रहा है उसमें बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं देखने को मिलेगा। जहां पर ये ट्रेड कर रहा है वहीं पर करेगा। यानी कि अगर मैं बात करूं तो आप तेरह और चौदह के अंदर एक महीने से घूमते हुए देख रहे होंगे। चौदह पे एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस मान सकते हो, तेरह पे सपोर्ट मान सकते हैं और इसी के बीच में शेयर लगातार घूम रहा है। तो यहाँ पर अब आपको डिसाइड करना है कि अगर आप यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं किसी के भी कहने पे कि तीन चार सौ का टारगेट या सौ का टारगेट, मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ ये अचीव नहीं होगा, बट अगर आपको लग रहा है खाली एक दो न्यूज़ से हो जाएगा या एक दो महीने में हो जाएगा तो वो डिसीजन मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ। इसके अलावा अगर आपको कुछ ना समझ में आओ, कोई भी क्वेरी या कुछ भी पूछना चाहते हैं तो कमेंट करके जरूर बताइए।